प्रभू, राम, देव, भगवान, अल्ला, खुदा, ईश, आदिनाम एक ही शक्ति के हैं वो कैसा है, कहा है, कैसे मिलता है, किसने देखा है ये प्रश्णवाचक्चिन, पूर्ण रूप से हटाने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरू, तत्व दर्शी संतराम पाल जी महराज के अम्रित वचन, सर्व पवित्र धर्मों के, पवित्र शास्त्रों के आधार पर दास कोई बिखारी नहीं था, परमात्मा का दिया हादोरो टीवी थी, जुनियर इंजिनियर की नोकरी करता था, शेट नहीं था तब उखावी नहीं रहता था, लेकिन मालक कादेश हुआ और परमात्मा कादेश सिरोधारिय हुआ, इसके बाद इसकारिये को प्राहम मालक दास कर रहा है, तो यहां ऐसा कुछ नहीं है, यदि यहां आओगे, सारी बुराई छोटनी पड़ेंगी, नित याने की कोई हो सकता नहीं, पुनात्मा उजीव से नहीं छोटेगी बुराई, परमात्मा आपका साथ देगा, अवस्य देगा, आप देखना, आपको बीडी स तमाखु से दूसरा पी वगाद तो भी नफरत हो जागी, आपको इतनी किरपा हो जाएक प्रमात्मा के आपको नुक्सान करने लग जागा फिर तमाखु आप छूओ भी भी नहीं, अब प्रसंग चल रहा है, कि प्रेम की पवन करेचित मंदन्धल के तेजने आरे, अब प प्रमात्मा के सही, आपके ओपर रगड़े लगेंगे, ग्यान के, बगती के, सुम्रण के, फिर दान करोगे, फिर अंतकन साफ हो जागा, आप में प्यार जागरित होगा, और जो साधना आप अन्या कर रहे थे, उनसे प्यार जागरित नहीं होता, बलके दोएस हो रहा है, जितने भी संथ हैं, आपस मैं यूँ, आप किसी तो कर ले दे, कितने मुंडले इस वर जागरे, आपने कठे वेठे देखे होता है, जिनके चैनल चला है, टीवी चैनलों पर ये रोग दुन्यान परचार करते हैं, ये कठे उन्दे लड़े हैं, क्योंकि सारे हैं कि मार्ग नारे नारे, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ बता रहा है, कोई कुछ कह रहा है, वो उसकी नंदा कर रहा है, वो सचमुच नंदा कर रहे हैं, और दास के वलिए थार्थ बता रहा है, तो साथ दूसरत ता इकठे होने चीएं, अगर वो संथ हैं, एक दूसरे से विरोद न होना चाहिए उनको और सब्डें मिलके मानली जी ये दास जो ग्यान बता रहा है और किसी को इस पर आपती है वशे तापती दास छोड़ता है को नी क्योंकि साथ लाल्टन दिखा देता है ये टॉर्च के आप ये बोल रहे हो स्रीवान जी आपकी ये पुष्टक है अपने लिखा है और हमारे वेदी ये बता रहे तो उसकी जुबान पर टेप लग जाती है वो बोल सकता नहीं हिल सकता नहीं फिर वो बकवाद करता है वो तो गुंड़ा है धुठा है उसकी बात मत सुनना वो तो निंदा करता है और क्या बोलेगा फिर यही बोलेगा अरे एक बात बता जो तेरी निंदा करी हो तुझे गुंडा करे आओ तुछ चोर करे आओ या ठग कहा हो तेरे ज्ञान मत रुटी ढूंडी है वो वेद्वों से कंपेर की है शद्गर्णतों से कंपेर इतना किया दास ने तो एक दिन आएगा इन सफीग ने सरंडर करना पड़ेगा दंता के सामने यह सुविकार करेंगे हमारा ज्ञान गलत है अगर यह संत होंगे यह तत्व ग्यान यह मूल ग्यान कबीर जी नभी तक छुपाने का आदेश दे रहा था और लाख दुआई कर रहा किती दर्म दास तो ए लाख दुआई यह तत्व ग्यान यह मूल ग्यान की तबार नजाई अर ये मूल ग्यानबार जो पड़ ही विचली पर डिहंस नहीं तरही अगर ये ग्यान आम कबीरपन्थी को भी होता और उसके पास नाम देन का दिकार नहीं होता तो हम कैसे संजाते हैं कि हम ठीक बता रहे हैं वो गल्द बता रहे हैं ये सारे तक और पनाइठियों के मुबंद हो जिंगे और सारे ये नकली पनती जो रहां उनके और साथ मैं जो हिंदू दुरम को बिस्ट-गाइड कर रहे हैं और अन्य संत इनको मुरक बना रहे हैं इन सब के मुबंद हो जाएंगे क्योंकि ये सद्गर्ण थाथ हमारे साथ हैं ये बोल रहे हैं तो ये मूल ग्यान छुपा कर रखे दा प्रमात्मा ने अपनी सोसम वेद में और आज दास आपको सुना रहा है और इनमा प्रगट दिखा रहा है अपने सद्गर्णतों में तो फिर संसर रह गाई नहीं तो पहें चानोंगे आपने बगवान चाहिए आपने परमात्मा चाहिए है और परमात्मा मिलने जारा अना कानी किसी बगवान पीछा नहीं अट्या करते हैं छोड़ देंगे सब कुछ को चे को किसा महेंत संत बन्याओ वो तो नकली सांग है आप भी नरक में जागा आपको भ देखो इन तिन्नों का व्याव कर्याल दुरुगा ने यही देवी पुराण चल रहा है यह देखिएगा यह तीसरा सकंद तीसरा सकंद और प्रेश्ट नंबर यह 126 यह नेचे देखिएगा बिर्माजी इस सारे संसार में मैं ही व्यागपक रूप्षे विराजमान हूँ यह दुरुगा बोल रही है और फिर क्या कहती है बिर्माजी इस सक्ती को तुम अपने सत्री बनाओ यह अनुपमा सुंद्री है इसका मुक्ष सदा मुस्कान से भरा रहता है महा सरस्वती नाम से विख्षात इस स्रेश देवी में सभी रजोगन विद्दमान है अब यहाँ इस अनुपमाद करता ने ऐसा किया है जबकि यहाँ स्यावत्री होना चाहिए इसका दिव सरीर सवच वस्तरों से सुसोबीत है यह सुंद्री अब सदा तुम्हारे इस्तरी होकर रहेगी इस प्रियसी भारिया को भी मेरी ही विभूती समझ कर आदर की द्रिश्टी से देखना आगे देखो अब तीश्रा सकंद की चल रहा है और प्रिश्ट नंबर 128 पर इस प्रकार मुझे आग्या देकर वंदना भगवती प्रशन वंदना भगवती जगदंबाने बगवान विश्णों से कहा विश्णों मन को मुगद करने वाली इस महालक्समी को लेकर तुम भी प और यह सदा तुम्हारे वक्स सथल में विराजमान रहेगी तुरी ठाटी वा बेठी रहे गिनूंक है आगे देखो तुम इस लक्समी के साथ सदा आनंद करना इरामा कांद पहला बाग बीज हैं दूसरा काम बीज किलम तीसरा बाग माया बीज हर्यम यह मेरे मंतर हैं अब आप देखो कहीं की एंट कहीं का रोडा अद्दास आपको यह परमात्मान दिये हुए सक्त यानि सुक्सम वेद में दो ग्यान है उसमें से यह मंतर आपको दिये जाते हैं वो बिल्कुल अकुरेट मंतर हैं सारे ही कंप्लीट है इन किता है शर किता है पैर किशे की टांग क किसे का कुछ एंट कहीं का रोडा आगे कहते हैं कि बग्ति और मुक्ति देने वाले इन मंतरों को सदा समण रखना चाहिए उपर जो बोले हैं कल्यान कारी इच्छा करने वाले पुरुस ओम इस परवन के साथ मंतर जब करें पुरुषोतम तुम बैकुंट की रसना करके व वहीं विराज मान रहो अपुन्यात्मा जो दास आपको पहला मंतर देता है वो पांच नाम इसमें से दो नाम इसने सफ़ष्ट किये हैं लेकिन कहीं की एट कहीं का रोडा शिर कहते हैं तेरा कल्यान हो ओम नाम जपले जतन कल्यान जिये और ये सहयोगी मंतर है ये मोक्स के जैसे रोग काटने के लिए गलुकोस अलग है गलुकोस रोग नहीं काथती में वह सहयोग देती है श्रीय को सवस्त बनाने में लेकिन रोग काटने की ऑसदी नियारी होती है आगे देखो देवी ने कहा शंकर मुन को ext करने वाली यह महकाली गौरी नाम से विख्यात ह तुम इसे पत्नी बनाओ, पत्नी रोप्षे सिविकार करो, कैलास की रचना करके वहीं रहो, और इसके साथ सुक पुरुकानंद करो, तुम्हारी लीला में तुमोग उनकी प्रधानता रहेगी, अब ये कलियर हो गया, पुन्यात्मों, जो प्रमेश्वर जी ने 600 वर्स पहले जो कथा सुनाई थी, जो ज्ञान दिया था, अपने सवसम वेद में, सुक्सम वेद में, यानि सचीदानंद घन की वाणी में, अर्थात कबीर वाणी में, वो 100 प्रशंट सत्परती सत्थ सत्थ है, और आज हमारे सदगरंथ उसको सेकेंड कर रहे हैं, उसका शमर्थन कर रहे हैं, भले ही इन सदगरंथों में कम्पलीट नौलिज नहीं है, फिर भी कबीर प्रमेश्वर से सुना हुआ, ये बिर्मा जी कहीं ना कहीं से थोड़ा मुर्थ हिंट दे ही रहा है, अब दास आपको दिखाएगा श्रीवद भगवत गीता, जिसमें तीननों देवताओं भर्मा रजगुन ब्रमा सत्गुन विष्णू तमगुन शिवजी की उठपत्ती सपष्ट होती हैं, एक बार फिर सकंशप कलीर करना पड़ेगा कि रजगुन ब्रमा है सत्गुन विष्णू तमगुन शिवजी, फिर ये पवितर गीता आपके समझ मा और देवी पराण में सफ़ष्ट किया है और सिव पराण में सफ़ष्ट किया है कि दुर्गा को परकरती भी कहते हैं पवित्र स्रीमत भगत गीता पवित्र चारों वेदों का सारांस है और चारों वेद इतने मोटे मोटे हैं जिसमें ठारा हजार कुछ मंत्र हैं और गीता जी में केवल साथ सो मंत्र हैं तो ठारा हजार मंत्रों को साथ सो मंत्रों में लाना उसके लिए कोड़ वर्ड संकेतिक समद ज्यादा है इसलिए पंदर में जाय के पर्थं स्लोक में बता है कि तत्वदर्सी संत ही पूरा ग्यान इसको खोल कर समझाओगा गीता जी का और तत्वदर्सी संत वो होगा जो उटे लटके संसारुपी वरक्स के जड़ से लेकर तनाध डार और साखाओं को भिन भिन बता देगा तो परमेश्वर कबीर जी नहीं आकई अभूबिका की थी और उन्हीं का दिया हुआ ग्यान इस दास के वासुपलब्द है कबीर परमेश्वर जी ने कहा था कबीर अकसर प्रोसे एक पेड़ है नरंजनवा की डार और तिन्मों देवा साखा है ये पात रूप संसार और जड़ है वो कौन है वो अलग है वो परमातमा है बहर तो ततवदर्शी संथ हैं और चोथे द्याएं के चोथी जैए के जोतिश्मी शलोक में घीता जी में कहा कि अर्जुन उस तत्वगैण का समझने के लिए उन तत्वदर्श्री संथों की खोज कर तो यह तो तत्वदर्शी संथ की पहचान भी बता दी Papa मत्यवा तैं Subscribe पर्थम अथ देवी भागवतम भासा टीका युक्ते सेह मातम सेह मातम और खेमराज श्रीकर्शन दास परकासन बंबई से परकासित है इसके तीशरे सकंदम आपको दिखाते हैं रजगुन विर्मा है सत्कुन विश्म तंबुन शिवजी और जब तो यह कंसर्ट के लिए नियो गातुर तक हम समझ नी सकते कोई भी कोई भी मारग किसी परकार का भी हम नहीं समझ सकते लुआ मैसे देखिए का अत्थ स्रीमद कुश्री नब्ध देवी भागवति भासाटी का योगते तर्तिय सकंद मरें अपरारं अर्व थे कि यह देखिए का देवी भागवत प्रिष्ट ग्यारा पर इसके और तर्तिय सकंद कि बासाटी का युग तर्तिय सकंद और अज्धाय पांच के मंतर नंबर आठ में साथ समाप्त वा आठ में बगवान संकर कह रहा है कि हे माता यदी हमारे उपर आप सदा दया युग थो त में किस परकार पर दान किया मारजोगन और हरी सतोगन अब संस्क्रत देखो क्योंकि संस्क्रत भी साफ है इसलिए ये गडबड नहीं कर सके सचाई लिखनी पड़ी उनवाद करता ने यदी दया दर्मनान सदामभी के कथम एहम वहीता चाहिए संकर जी कह रहे है कि यदी मा तु हमारे पर दयालू है हमें कहती है मैं तुमारे पर बहुत दयालू हूँ तु मुझे बहुत प्यारे हो तो इसे को कर्म क्यों ला दिये हम मैं रजोगन क्यों बना दिया कितने जी उमर है मेरे कारण है और विर्मा जी को रजगन क्यों बना दिया सब विवस हो कर के संता नुत्पत्ती करते हैं प्रभाव से और विश्म जी को सतोगुन क्यों बना जी एक दूसरे फसे रहते हैं नकली सांग में जूटे बेटा बेटी आज मर जा कल कौन किसका जब तक यह हैं तब तक हम इनके बिना रह नहीं सकते हैं यह सतोगुन के दबाव में हम ऐसे यहां मू यह छोट दें यह देखो आप कहते हैं बगवान संकर कह रहे हैं यदी द्या दर्मना ने सदांभी के कथम एहम भी हीता चै किस परकार मैं बना दिया परक्रती दुर्गा को कहते हैं यह आपने सीव परण के रुदर सहिता के अज्याय नूमर छे में सप्रठ देख लिया आप देखिए इन तीनों देवताओं की उत्पत्ति श्रीमद भगवत गीता नोट भागवत ये देखिएगा क्योंकि भागवत सुदा सागर को कहते हैं ये लोग श्रीमद भगवत गीता जैल गोट का इसका अनुवादक है और चौदमा अज्याय मंत्र सलोक नंबर तीन चैर पांच में ये कंशेप्ट लिर हो जाएए देखिए अज्याय चौदा तीन सलोक का उमपड कर सुनाते हैं मंत्र को हे अर्दुन मेरी वैसे इसका अर्थ है माम ब्रहम मुझ ब्रहम की मुझ ब्रहम अच्छा वैसे इनका नुवाद पढ़ते हैं हे अर्दुन मेरी महत ब्रहम मूल पर करती है शम्पुर्न भूतों यानि प्राटों की योनी है, अर्थात्गर्वाधान सथान है और मैं उस योनी में चेतन समुदाय गर्भ को स्थाफना करता हूं इस जड़ अर्टै नि उस से, इस जड़ चेतन से, उसके से, सभी प्राटों की भूतों की उत्पति होती है अब चौथे में क्या कहा है अर्जुन नाना परकार के की सभी योनियों में जितने भी कुटेगदेसुवर की योनिया हैं जितने भी बूरतियां अर्थासिरी धारी प्राणी उत्पन होते हैं परकर्ति यानि दुर्गा उन सब की गर्व धारने वाली माता है और मैं बीज सथापन करने वाला प्यता हूँ पांच में में ये अर्जुन सत्गुन विष्णु रजगुन बिर्मा और तमगुन शिवजी ये परकर्ति से उत्पन ये दुर्गा से उत्पन हुए है तिन्नो गुन अविनासी जीव आतमा को सरीर में बांधते हैं अब काल अपने आप बरी होना चाहता है कि मैं नहीं ये गर्मा विष्णु महेस ही तुम्हें यहां कर्मों के बंदन में बांधे रहते हैं जैसा आपने गीता जी दायर नमबर पंदरा के सलोक नमबर एक, दो, तीन और चार में देख सुना कि उसमें भी ये काल कहता है कि ये तीनो गुन है यानि रजगुन, गुर्मा, सत्गुन, विष्णु, तमुन, शिवजी ही सभी प्राणियों के कर्मानु बंदनी कर्मा के अनुसार बंदन करने के मूल कारण है ये तुम्हें याँ फसाई रखते है और परमेश्वर क्या बताते है कबीर जी के नई, ये काल तुम्हें बैका रहा है ये सब ने मिलकर ही, तुम तुम को इन सब ही ने मिलकर आपको याँ फसा रखते है क्या बताते हैं इस काल को धर्म राय भी बोलते हैं क्योंकि यह अपने आपको कहता है मैं धर्म का राज करता हूँ तो जैसा करता हूँ वैसा ही फल देता हूँ इन पांचों मिल पर पंच बनाया वाणी हम्री लहिये परमात्मा कहते हैं ग्रीबदास ची को ग्यान दिया ग्रीबदास ची परमिश्वर की महिमा परगट कर रहे हैं अपनी वाणी में जैसा कि कबीर सागरमा आपने देखा कि कबीर परमिश्वर ने 600 वरस पहले कहा था कि बार माँ पंच जो ग्रीबदास पंथ होगा और उसका परवर्तक होगा वो 1774 में उसका जनम होगा उसमें 75 गलती से लिखा है कबीर सागर में और उससे मेरी महिमा की वानी पर गट हुएगी लेकिन वो गरीब दास पंथ वाले भी उस वानी को नहीं समझ सकेंगे फिर बर में पंथ में चलके हम ही आएंगे और फिर उस वानी को निर्ने करकर समझाऊंगे सब पंथों को मिटाकर एक ही पंथ लाएंगे तो ये प्रमेश्वर की महिमा की वानी गरीब दास दीन पर गट की है कि कबीर जी क्या बताना चाहते है क्या बताते हैं कबीर जी इन पांचों मिल जीव अठकाए युगर युगन हम आण छुटाए इन पांचों मिलके तुम्हे आफसा रख्या है युग युग पर तेक युग में आके हम ही छुडवाते हैं तुम्हारे को इंसे कबीर परमेश्व कहते हैं बंदी छोड़ है मेरा नाम यानि बंद छुडवाने वाले और हमारा सत्थान सत्लोक अजर अमर है वो कभी नश्ट नहीं होता वो सासवतं सत्थानम वो सनातन परमधाम है जो हमारा वास्त्विक सथान है अब इनकी महिमा क्या बताते हैं पीर पेगंबर कुत्ब ओलिया सुर्नर मुनिजन ग्यानी एत्या कूं तो रा ना पाया या जम कैव बंधे परानी ये बंधी छोड़े अब ये है ये सुक्सम वेद यानि सचीदानन्द घन का कीवानी इसके एक सलोक को अनवाद करने के लिए पीर पेगंबर कुत्ब ओलिया सुर्नर मुनिजन ग्यानी एत्या कूं तो रा ना पाया ये काल का बंधे परानी इनको तो तत्वग्यान नहीं मिला ना देवताओं को ना रिषियों को ना महरिषियों को इनको तत्वग्यान पराप्त नहीं था इसलिए ये काल की ही डोर से बंधे रहे परमेश्वर कहते हैं कबीर जी कहते है सुर्नर मुनिजन तेतिस करोडी बंदे सभी निरंजन डोरी इकाल की डोर के बंदे रहे हैं इनको जथारत ग्यान नहीं है अगर पुर्यात्मों यहां एक बात समझे आ जाती है कि कब्रमा भुष्णू महेश्वर और रिषियों ने किसी को ग्यान नहीं था हाँ किसी को ग्यान नहीं था अब या फिर कुनीन होगी यह अलग में उतर हैं नहीं हमारे दिमाक में सभी कारिया नहीं हो गले नहीं उतरेगी लेकिन यह उता रहेंगे गले गले उतरे अंदर जाएं में नहीं काम नहीं करें अगर उपर रहेगी तो इसके लिए फिर आपको पर्मान दिखाना परेगा पुनातमाओं परतेक सत्संग में, यह सत्संग कहो, यह लेक्चर कहो, यह कलास कहो, यह परिएड कहो, यह परतेक परिएड में, यहां एक सामुविक सत्संग सतल है, क्या होता है कि जैसे यह चार तीन-चार दिन का हम लगातार इसलिए करते हैं कि एक परिवार में पांस यह स चले जाते हैं सत्संग एक सुनकर दिन दिन का मान ले फिर स्यामन दूसरी आजाते हैं आसपास है तो यह आसपास का ऐसा है और फिर तीसरी आजाते हैं अगले दिन तो ऐसे वो अपना तीनों जिनों में ट्रन बाइस सारे लाग उठा ले जाते हैं तो इसलिए दास चाहता है कि रह रहकर ये रेग मार बार बार महर आजा ता कि सब काम वेल उतर जा और जो पुन्यात्मा बार बार सुनते हैं प्रभू की महिमा चे लाख बार सुन ले तो बार भी आनंद आना चीए गिदि आपको आनद नहीं आ रहा कि तो कल सुनी थी आज भी फिर सुना रहे हैं गुरू जी तो आप ऐस्वस्त है आप अभी बक्ती योग नहीं हुए हो जैसे बक्ती बुको बुखार हो जाता मलेरिया उसको रोटी भी कड़वी लगती है मनुखा दाख भी कड़वी लगती है और उसका इलाज क्या है कड़वी लग गए हैं तो तो कुनीन कड़वी ये खानी पड़ेगी फिर वो स्वस्त होगा और स्वस्त होने के बाद फिर वे सुकी रोटी भी उसको बीठी लगेगी और से ही जो वकटी पहली बार सटसंग्स सुनताippy उसको ये ग्यान अट पटा सा लगता पर सुनता रहे फाकी महार इसकी ना चाहते भी विज्एसे गोली ना चाहते भी गटक जाया क्रिए ना चाहते भी इस उन्ते रहना इस ग्यान को ये कानों के मादम से आपके पेट मजावागी कुनीन और फिर साफ कर देगे अंदर से जिससे आपको कड़ुआ पन था अब दिखाते हैं कि ना बिर्मा सुर्नर मुनिजन तेतिस क्रोडी बंदे सभी नरंजन डोरी पीर पगंबर कुत्ब ओलिया सुर्नर मुनिजन ग्यानी एत्या कूं तोरा ना पाया ये जमके बंदे पराणी ये वाणी प्रमात्मा की अभी इस वाणी को सिद्ध करना आती है उसे एक है नहीं तो कोई बी निवानने का के विर्मा वषुन बे, इस सुर्मानी देवता है इन देवता हैं को जान नही था और इन मुनियों को, ब्रहमनों को कोई जान नहीं था. रिसीों को तत्वाह बिल्कुल भी ए एबिसी ये तो वेद ज्ञान ठाय दीन खेगको अब ये सद्ध करेंगे अपने सद्गरंथ शरी मद्द देवी भागवद देखिए तो पुने आत्माँ जितनी बार भी आप सद्थ संग सुन रहे हो और आपको जितनी बार भी बरह रहे करें तो बार बार रिपीट भी की जाती है तो भी अथी लगती है तो आप सवस्थो जैसे सुबह रोटी खाई आपने और शाम ने फिर आपकी रूची रोटी भोजन में है तो आप सवस्थो यदि ऐ रूची है तो आप ऐ सवस्थो लिए वो कड़वी द्वाई फिर खाऊ करने का भाव यह है कि वांडे आपको लगता है गुरू जिनकाल भी दिखाई थी परसु भी दिखाई थी ऐसा मनम आता है तो आप अभी ऐस सवस्थे हैं पर फिर सुन इस कड़वी गुदवाई ने खाता ही रहे अरूची शेवी सुनता है यह रोग ऐसे हिकट जाएगा फिर आपको सो बार सुनने इपने सो बार अच्छी लगेगी अब देखिएगा श्रीमत देवी भागवत गीता प्रैस गुरूपर से परकासित है और इसके संपादक कौन है अनुवान प्रसाद पौदार चीमन लाल गुरस्वामी यह कहां से प्रकासित है प्रकासित मुद्रक कीता प्रैस गुरूपर गोवित बनकारियले कलकता का संस्थान इसके 28 प्रिष्ट पाप को दिखाते है पहला सकंद प्रिष्ट नमर 28 अठाइस पे और संक्सित देवी भागवत नारग जी और व्यास की वारता हो रही है यहां देखिए नारग जी ने कहा महा भाग व्यास जी तुम इस विशे में जो पूछ रहे हो ठीक कि यही परसन मेरे पिता जी ने बगवान शिरी हरी से किया था यहां देखना हूं इसे जगत प्रभु वगवान शिरी हरी यानि विश्म जी महान तब कर रहे थे उनकी समाधी लगी थी यह देकर मेरे पिता बिर्माजी को बनास्तरी यह हुआ अते उन्हों ने उन्हों ने उन से जानने की इच्छा पर गटकी बिर्माजी ने पूछा पर वो आप देवताओं के अध्यक्स जगत के स्वामी भूत बविस्य एमेम वरत्मान सखी जीओं के एक मातर सासक हैं बगवन फिर आप को तक्ष्चा कर रहे हैं और किस देवतायल किस बगवान की अरादना में ध्यानमगन है मुझे असीव आस्तरिया तो यह हो रहा है कि आप देवेस्वर एमेम सारे संसार के सासक होते हो भी समाध्य लगाए बैठे हैं तो विश्म जी क्या बोले बर्माजी के विनितवचन सुनकर बगवान स्री हरियानी विश्म जी ने ये उत्तर दिया बर्मन साधान हो कर सुनो मैं अपने मन का विचार विक्त करता हूं देवता, दानो, मानों सभी ही जानते हैं कि तुम स्रिष्ठी करते हो मैं पालन करता हूँ और संक्र सहर किया करते हैं किन्तो फिर भी वेद के पारगामे विद्वान अपनी युगति कि रचने पालने और सहर करने की या युगता जो हमें मिली है उसकी अधिष्ठात्री सक्ति देवी है दुर्गा है वे कहते हैं कि संसार की शेष्टी करने में तुम राजसी सक्ति का संसार हुआ है मुझ मैं सात्विक सक्ति मिली है और उदर मैं तामसी सक्ति का अविर्भा हुआ है सूवर्थ, पर्तेक्स और प्रोक्स दोनों धान में तुम्हारे सामने रखता हूं सुनो यानि इसी बात है कि उस सक्ति यानि दुर्गा क्या धीन होकर मैं इस सेस नाकिसिया पर सोता हूं सेस्टी करने का उसराती जाग जाता हूं मैं सदातब करने में लगा रहता हूँ इस सक्ती के असासन से कभी मुक्त नहीं रह सकता कभी आउसर मिला तो लक्समी के साथ सुख पुर्वक समय बिताने का सो भागय प्रावत होता है मैं कभी तो दानों के साथ युद करता रहता हूँ कभी अखल जगत को भैपोता है ने वाले जच्टों के भी क्राल सरीरों को सांथ करना मेरा प्रम करता हूँ हो जाता है और फिर क्या कहते है अब यहां तोड़ पाड़ जिया विश्णु जी ना अपने ग्यान का मुझे सब प्रकार से सक्ती का अधीन हो करेना पड़ता है उन्हीं भगवती सक्ती का मैं रणतर ध्यान किया करता हूँ और विर्माजी मेरी जानकारी में इन भगवती सक्ती से यानि दुर्गा से बढ़ करो कोई देवता नहीं कोई और भगवान को नहीं अब आगी प्रमात्मा की भुवानी सुर्नर्मुनि जनते तिस करोडी ये बंधे सभी काल की डोरी इन विर्म तक का विज्ञान को ना वेदों का विज्ञान नहीं विश्णुजी को ना विर्मा जी को अब देख दुर्गा क्या बताती है ये कहता है कि मैं तो दुर्गा से उपर कोई बगवान नहीं मानता देव नहीं मानता और देवी क्या कहती है कि विर्म की पूजा करो उसका ओम नाम है सब बात्य छोड़ दो बता भै अभी नकित कित्तर हो है अब 562 प्रिश्पे आपको जिखाते है सात्वा सकंद संग्सित देवी प्राण देवी भागवत 562 अब देवी बता रही है हिमाले को ज्ञान उपदेश दे रही है ब्रहम का ब्रहम सुरूप का वर्नन पहले जी अपनी अठकलाव है कि मेरा ऐसी वक्ति गरो फिर कहती है वो ब्रहम कैसा हूँ बताती हूँ श्री देवी जी कहने लगी है उस ब्रहम का क्या सुरूप है यह बतलाया जाता है जो प्रकास रूप सब के अतिन समीप में सथित हर्दे रूप गुहा में सथित होने के काण गुहाचर नाम से परसिद और महान पद अर्थात प्रम प्रापे है वह सबस्त परजा के ज्यान से प्रे है अर्थात किशी की बुधी में आने वाला नहीं है ऐसा तुम जान जो प्रम प्रकास रूप है जो सुक्सम से भी अतिन सुक्सम है जिसमें संपून लोक और उन लोकों में निवास करने वाले प्राणी सथीत है वही यह अक्सर ब्रहम है वही सब के प्राण है वही सब की वानी है और वही सब के मन है वही यह सब प्रम सथ है यह प्रम सथ और अमरत अविनास इसी ततो है सुमें उस बेदनी योग लक्से का तुम बेधन करो, मन लगा कर उसमतंड में हो जाओ सो में उपनिस मकथीत महान अस्तर धनुस लेकर उस पर उस पासना दोरा तिक्सन किया हुआ बाण संधान करो और फिर बानगुत जित के दोरा उस बाण को खेंच कर उस अकसर उप रहम को ही लक्से बना कर बेधन करो या मैं मत बता हुआ और बगवान अभिनासी परमात्मा की मंतर बता रही है परवण माने ओम धनुस है जीवात्मा बान है और ब्रहम को उसका लक्से कहा जाता है उस एक मातर ब्रहम को ही जाने दूसरी सब बाते छोड़ दे यानि ना मेरी पूजा करना ना किसी और की केवल ब्रहम उपास ना करे यही अमरत रूप प्रमात्मा के पास पहुंचने का पुल है यहां देखो इस आत्मा का ओम के जफ के साथ प्रमात्मा लिखना था यहां पर इस प्रमात्मा का ओम के जफ के साथ ज्यान करो इस से अग्यान में अंदकार से सर्वता परे संसार सागर समुदर से उस पार जो ब्रहम है उसको पा जाओगे तुवहरा कल्यान और यहाँ वो क्या कह रही है वो है यह है शब का प्रमात्मा आत्मा ब्रह्म ब्रह्म लोक रूप दिव आकास में रहता है वह सती थे अपनात्मा अब इन सत्युक के ब्रामनों का मुनियों का ग्यान और देख लेती है चारसो चौदा प्रश्ट को प्रमात्मा की एक वाणी इतना ज्ञान फैला दिया इन लोगों ने के प्रमात्मा के उस यथारत ज्ञान को सत्त को सत्त करने के लिए यह इतने पापड़ बेलने पड़ते है इस दास को जब आप कईनू यकीन होता है कि सच मुझकबीर जी की वाणी सची है चटा जय चटा में जय ने पूछा महाभाग किस योग में कैसा धर्म का शुरूप है इस संपर्ण विशे को विशेश रूप से बताने की करपा किजिए व्यास जी बोले व्यास जी कह रहे है जो वेदों के राइटर हैं और गीता की और पुराणों के रादन ये निश्चे है कि सत्योग म ब्राहमन वेद के पूर्ण विदवान थे और उनके दोरा निर्नतर भगवती जगदम्बा की अराधना होती थी जैहो और वे भगवती का दर्सन करने के लिए नकामन सदा ललाइत रहता था वार रवास या लिए वो ने शत्योग के ब्राहमन का अर वेद के पूर्ण करते थे अर दूरॡगा कहरी है वो तुप Autom Punch करो बाकी सब छोड़ दो और बिगारी है और गिता समगे जी तब कह görün यूग में राक्षस होते थे उस कैटेगरी के कलियूग के ब्रह्मने अब दास नहीं कर आया देखो यही छटा सकंद यही 414 प्रिष्टवई आप पढ़ रहे थे बिल्कुल इसी प्रिष्टवई यहां देखी दर्म की यह सती जी त्रेता यूग में रही प्रन्तु कुछ हरास हो गया सत्यूग की जो सतीती थी वद्वापर में विशेश रूप से कम होगी राजन उन प्राचिन यूगों में सत्यूग तरिये तक में और जो राक्सा समझे जाते थे वे कली में यानि कली यूग में ब्राह्मन माने जाते हैं क्योंकि अब के ब्राह्मन प्राय पाखंट करने म में तत्व परहते हैं दूसरों को ठगना जूठ बोलना और वैदिक ध्रम कर्मों से अलग रहना कलियोंगी ब्रामनों का सवभाविक बुन बन गया अब इन का तक करना है के वाईयत अब सफ़ेष्ट होगी अब सत्युग वालाओं की पोहल पाइट गी वह दुर्गा की पू जाकरो उसके लिए को तत्व दर्शी संत्की खोज करो वलो सत्गुर्दे परमेश्वर कबीर बंदी छोड़ जी पूर्ण ब्रह्म है सर्वेश्रिष्टी रचनहार है ये कुल के मालिक है ये प्रमात्मा अपनी प्यारियात्माओं के लिए अपने सत्लोक से चल कर आते हैं और वरिष्ट यानि अच्छी आत्माओं को स्रेष्ट आत्माओं को मिलते हैं उनको मिलकर के अपना ग्यान समझाते हैं फिर वो पुन्यात्माएं प्रमात्मा के तत्व ग्यान से प्रीचीत हो करके उस परमेश्वर के गुलगान ढोल के डं के प्रगाते हैं प्रमेश्वर जी अपनी वानी में कहते हैं कभीर जी चारों युग में संत पुकारे कूक कया हम हेल रे के चारों युग में मेरे संतों ने भी आवाज लगाई मेरे द्वारा दिये गेतत विज्ञान की और मैंने भी आकर के उच्छी आवाज लगा लगा के अपनी प्यारी आत्माओं को संभोधित किया और यहीं वेध बताते हैं कि वह प्रमात्मा अपने तत्वज्ञान के परचार हे तुग सत लोग से चल कर आता है अपनी प्यारी आत्माओं को दोधार्मी कनूष्ठान कर रहे हैं उनको आकर मिलता है उनको फिर अपनी यथारता से प्रिचित कराता है सत लोग के दर्सन करवाता है फिर वो पुन्यात्मा उस प्रमेश्वर की पक्की गवाँ बन जाते है प्रमेश्वर कबीर जी है ये चारों वेद उगाहा चारों वेद गवाँ है और वो आँखों देखे जिन्होंने प्रमात्मा की प्राप्ती हुई प्रमात्मा का साक्षात्कार हुआ वो संथ प्रमात्मा कबीर जी के गवाँ है सद्गरंथ जो बताते हैं वही परिभासा वही लक्षन आँखों देखा संथ बताते हैं वो संथ जिन्होंने वेदों को पढ़ा भी नहीं था सुना भी नहीं था सुना तो उल्टा ही था लेकिन पढ़ा भी नहीं था और जो उल्टा सुन रखा था उसके लिए उन्होंने संग्रस भी किया अपनी अमर्तवानी बोली प्रमात्मा के साश्रातकार के प्रश्चात जो उनका अनुभाव था उन्होंने अपने अनुभाव की वानी ये थार्त रूप में परगट की ये जो पांच दिवसिय समेलन है सत्संग है ये धार्मी का नुष्ठान जो चल रहा है ये इसी खुशी में है के फालगुन मास की द्वादसी को फालगुन मास की द्वादसी को सुधी को यानि फालगुन उत्तरते की द्वादसी को पूर्ण प्रमात्मा कवीर देव जो बनारस में जुलाहे की भूमिका करके सन पंद्रा सो अठारा में चले गए थे सैसरीर सतलोक में उसके बाद वो सन सत्रा सो सत्ताईस में सन सत्रा सो सत्ताईस में हरियाना प्रांथ जिला जजर गाउं छुडानी के खेतों में संत गरीबदास जी दस वर्षी अबालक को सैसरीर आकर के मिले एक महात्मा के रूप में उनको मिले थे ये दिन विशेश परव के रूप में हम सभी परमेश्वर अन्यायों ने मनाना चाहिए और इसके उपलक्स में अधिक से अधिक भगतों ने यहां आसरव में आकर के इस अमरत ग्यान का लाब उठाना चाहिए अमारे लिए सबसे बड़ा प्रव है सबसे बड़ा तोहार है कि वो परमात्मा यहां आए अपनी प्यारी आत्मा गरीबदास जी को अपने ग्यान से ओत परोत किया और उनको सच्खंड में लेकर गए सत्त लोग में और वहां से फिर उनको छोड़ा पूरा ग्यान आखों देखा जो गरीबदास साहिब जी ने आखों देखा प्रविश्वर कबीर जी की भहिमा उनकी सक्ती और फिर आखों देखा ब्रमा विश्वन महिस की सथी थी आखों देखा ये ब्रम पर ब्रम कहां रहता है ये काल की क्या सथी थी है तो वो जोका जो आखों देखा लिखा है गरीबदास साहिब जी कहते हम देख्या सो साच है और सकल पर पंज थे हमने जो देख्या वो सच्ट है बाकी जो बोल रहे हैं ये सब जूट बोलते हैं बड़ा उटी बाते हैं और आज ये बाद सिद्ध हो रही है परमात्मा सबसे पहले हमने परमात्मा के विस्या में ये जानकारी प्राप्त करनी है के कौन है वो प्रभू Namow और कहां रहता है वो मालिक और उसको कैसे पाया दा सकता है उसकी क्या सथीची है वो साकार है वो निराकार तो उससे हमने कैसे ये निरने करें कोई कहता प्रमात्मा साकार है तो साकार रूप में क्या बताते है कि जैसे ये सारी पर्चुई बिर्भांड जो भी है ये प्रमात्मा का ये रूप है ये साकार बताते है और वैसे प्रमात्मा को निराकार बताते यह तो गेसी पुटी थूरी थी, यह तो बनावटी बातें थी, यह कोई बात होई, कहते हैं साकार रूप में यही प्रमातुमा, अब जैसे आपको स्रिष्टी रचना सुनाई थी, शेश्टी रचना में यह विश्टार से आपको बताया गया, और अन्य संतों ने क्या बताया है, जैसे राधा स्वामी पंथ और धंदन सत्गुरू सच्चा सोदापंथ शिर्षा वाले, और जग्माल वाले, मथुरा वाले, यह जैगुरुदेव वाले, यह सारे एक कुए का पानी है, यह एक ही कुए का जल है, इसमें कोई अंतर नहीं, वही इनका ग्यान के सापटा, कहीं की इंट, कहीं का रोड़ा, और वही इनके मंतर, और सरिष्टी रचना इनकी सुन ले, तो कहना है क्या है, इन्होंने बताया है कि पहले परमात्मा अकेले थे, निराकार था, और फिर परमात्मा साकार हुए, तो उपर के तीन चेतन मंडल बन गए, चार चेतन मंडल बन गए, परमात्मा जब साकार में आया, तो सत लोग, अलग लोग, अगम लोग और अकेह लोग, यह यह बन गया बगवान, यह पत्थर बन गया, यह पर्च्वी बन गया, यह सब फ्र के भुन धोगन भुम्रे चाहरएं हुप ए जो गर आपर है यह अग्धाव्वान ऐसे बनी गया तो आ जिरा आ ju यह बगवान गजी जाए यो पथर ग्ष मजीज थी परछ्वियत खीज मुआ था इनकी जो दुवारा दिया गया ये बग क्या नाम है शिरिष्टी रतना का ज्ञान तो ऐसा है एक समय एक कंडिडेट इंट्रिवू देने गया साक्षात्कार के लिए गया तो इंट्रिवू में उससे पूछा गया कि आपने माभारत पढ़ा है वो सटूडेंट केहता है कि खूब पढ़ रख्या है माभारत की कथा मैंने खूब उंगलियों पर याद है मेरे को तो इंट्रिवू लेने वाले ने साक्षात्कार लेने वाले ने कहा कि पांचों-पां कि एक पीम एक दबड़ बरा एक ओ चोटा सी एक होर्सी एक दा नाम भूलिया यह कुछन माभारत के पांचों पंड़ सुना जिए रध परड़े तो ऐसे इन शंतों की कथा है सहिष्टी रचना पड़ के देखिए उन धन-धन-धन-धन-शुतूरु वालें की रादा- सब्सक्राइब को बता सरदाकर कर जाते हैं बोर्ड लगया हुआ है वह एंबी बीएस डॉक्टर और बोड़ी आत्मा जाते हैं डॉक्टर समझ गई मरीज ने क्या पता है डॉक्टर हैक नहीं और वहां वो गल्ट मेडिशन देखे सबका जीवन बरबाद कर दिया डॉक्टर की दवाई को डॉक्टर ही बता सके तो यह दास भी डॉक्टर बन गया इस अज्ञातमिक मारक का अब इन सब डॉक्टरों की जो देखी के इन्होंने कौन सी दवाईया बना रहे हैं सारी नक पुनातमों यह दास डोल के डंके पकाता है और सब के बाद संदेश बेज दिया हमने कि तुमारा ज्ञान गल्ट है और तुम गल्ट मारक दर्शन कर रहे हैं लेकिन कोई नीचा सकता है हाँ गाली जरूर देजिए हैं तर नकल जूठ हो तो निंदा करता है राम पाल तो श करत्व होता है क्री खरीकर है और सच्चाई बता जो हमारे पर्मातमान कबीर जी ने भी यही किया था और वही आदेश इस दास के लिए हो चुका है यह दास भी अन्तीम समाज तक यहीजी सच्चाई बियां करेगा जिसे मानो समाज का उरधार होगा और पूरे विषवय मे ये ग्यान जाएगा, क्योंकि ये टोब का गोला है, ये ऐसा ग्यान है, इसके सामने कोई नहीं तेक सकता है, चैके कितनी बात बनाता हो, अरुछ एक करोड से सोन गुवरा करें वैठे हो, पुन्यात्मा एक बार समझी और समझी, बस, क्योंकि अभी तक सभी के अंदर ये पर काम करेगा। कोई बात होई? फिर इतने बड़े गरंथ लखने की क्या उसकता थी प्रभू ने। इतने बड़ी बड़ी अपनी वाणियां लखने की क्या हो सकता थी संतों ने। दो अक्सर लेख जाते हैं वह संत जो भी कह वो इनाम जपली हो थपनुमरा कल्यान हो जागा नहीं कहते हैं कहए कभी निजनाम बिना कैसे उतने पार निजनाम, सत नाम, खास नाम, विशेश नाम जो प्रमात्मा पाने का है उसी से मोक्स होगा पवितर गीता जी में जाय नुमर 17 के शलोक टेश में कहा है कि ओम, तत, सत, इती, निर्देशा, बिरमने, त्रिविद समरता है तो नहीं तेश में कुछ भी लग जीता में भी लग देते हैं बगवान वह कुछ भी दाम जपो, संत दो देदें वह जाप कर ले ना ये खास संकेत, उदर से ये भी कहा है कि तत्व ग्यान, तत्व दसी, संतों से जाकर पूछो, चोथे जाएगे, चोँटिश में से लोको फिर उसकी पहचान बताई है, पंदर में जाएगे, पर्थम मंतर में और फिर साथ में संकेत भी कर दिया कि वह संत, ओम, तत, सत, केवल तीन मंतर का जाप है, वह देता है तो तत्व दसी संत ना तिनकली है ये संकेत इसलिए देना पड़ा कि कोई जो कहें देवे तत्व दसी संत, कुछ भी नाम देदे फिर नहीं ये संकेत इसलिए करना पड़ा कि कोई मनमुखी बहाने बना करके कुछ भी नाम देने लग जाए वो ठीक नहीं परमेश्वर कबीर जी सन तेरा सो अठाण में विकर्मी समध चौदा सो पच्छपन में सत लोग से चल कर आए और एक कमल के फूल पर कासी सहर में लहर तारा नामक एक कमल के फूल पर एक नवजात सिसु का रूप धान करके विराज़मान हुई उनके प्रत्यक्स दर्ष्टा एक अश्टानन्द नाम के रिशी थे जो महर रिशी रामानन्द स्वामी जी के श्यस्त थे आप सुन रहे थे जकतकुरू तत्वदर्षी संतरामपाल जी महराजी के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजे हमारे वेबसाइट www.jakatkururampalji.org संतरामपाल जी महराजी के शुब आशिवात से पूरे विश्व भर में 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं जिन पर संतरामपाल जी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880-541